हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गेहूँ के आटे से बने बिस्किट्स की रेसिपी। ये दिखने में जितने ही यमी लगते हैं उतने ही ज़्यादा ये न्यूट्रिशियस और टेस्टी बनते हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। इसके लिए हमने सबसे पहले यहाँ एक बोल लिया है, उसमें हम डालेंगे एक कप गेहूँ का आटा। ये जो हम रेगुलर रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं ये वही आटा है। हम को आप कोई भी एक कटोरी ले लीजिए, आपके घर में जो भी है उसी कटोरी से सारे मेजरमेंट लेने हैं। अब यहाँ मैंने लिया है आधी कटोरी बेसन। अब यहाँ हम लेंगे एक चौथाई कटोरी चीनी। इतनी चीनी काफ़ी हो जाती है। अब हम इसमें डालेंगे एकदम तीन से चार चुटकी नमक। बहुत ही कम नमक डालना है, ये मीठे में हल्का नमक हो तो अच्छा लगता है। अब यहाँ हम डालेंगे आधा स्पून इलायची पाउडर। अगर आपको पसंद ना हो तो मत डालिए। यहाँ मैंने अभी लिया है आधा कटोरी घी। ये रूम टेम्परेचर का घी है। घी पतला नहीं होना चाहिए, ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, ऐसे रूम टेम्परेचर में हो वैसे ही घी ले ले। यहाँ थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे। अब इस सबको हम अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स करके लेते हैं। ये मुझे काफ़ी सूखा लग रहा है तो इसमें हम और घी डालते हैं। थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। अगर थोड़ा ज़्यादा घी हो भी जाए तो भी इतना कुछ होगा नहीं, पर फिर भी हम थोड़ा गिन के ही घी डालेंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर ले। ये देखिए अब इसके ऐसे पेड़े बन रहे हैं। यहाँ मैंने पूरे तीन चौथाई कटोरी घी का इस्तेमाल किया है। ये देखिए अब इसके अच्छे से पेड़े बन रहे हैं। चलिए अब यहाँ पे हम एक कढ़ाई लेंगे। हमें कढ़ाई में बनाना है ना, तो हम कढ़ाई को प्री हीट करके लेंगे। ऐसा एक स्टैंड रख दे कढ़ाई के अंदर। आपके पास अगर स्टैंड नहीं हो तो आप एक कटोरी रख सकते हैं। मीडियम से हाई फ्लेम पे एक दस मिनट के लिए हमें इसे कढ़ाई को प्री हीट करके लेना है। अब यहाँ मैंने एक प्लेट ली है। प्लेट के ऊपर मैंने एल्यूमिनियम फॉइल लगा दी है। ऐसा करने से बिस्किट्स नीचे से भी बहुत अच्छे से उनको कलर आ जाता है। इस पर थोड़ा सा घी या तेल लगा ले और इसे अच्छे से चारों ओर ऐसे स्प्रेड करके ले ले, ताकि हमारे बिस्किट जो है वो नीचे ऐसे चिपके ना।
अब यहाँ हम एक नींबू के आकार जितना एक पेड़ा ले लेंगे। आप आपके हिसाब से बिस्किट्स की साइज़ रख सकते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा बड़े नहीं चाहिए, इसलिए मैं मीडियम साइज़ के बिस्किट्स बना रही हूँ। इसे आप जो चाहे आप शेप दे सकते हैं। मैं इसे ऐसे गोल आकार में बना रही हूँ। ये देखिए। अब हम बिस्किट के ऊपर डिज़ाइन करेंगे। आप आपके मन, आपको जो अच्छा लगे आप उस हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे उसको बस ऐसे तीन कट लगा रही हूँ। ये मैंने बटर नाइफ़ ली है, आप छुरी भी ले सकते हैं। ऐसे बिस्किट्स दिखने में अच्छे दिखते हैं। ये देखिए, आप जो चाहिए वैसे आप डिज़ाइन दे सकते हैं। ऐसे मैं सारे बिस्किट्स बना लेती हूँ। यहाँ मैंने सारे बिस्किट्स बना लिए हैं। देखिए मैंने दो शेप दिए हैं। अब इसके ऊपर हम हल्का हल्का दूध बस लगा लेंगे। ब्रश के हेल्प से कर सकते हैं, मेरे पास ब्रश नहीं है इसीलिए मैं स्पून के मदद से कर रही हूँ। ये दूध लगाने से बिस्किट के ऊपर एक हल्की सी ब्राउन क्रिस्पी लेयर आ जाती है, एक कलर भी अच्छा आता है और क्रिस्पी होते हैं हल्के बिस्किट ऊपर से। मैंने सब पे दूध लगा लिया है। अब इस पे हम डालेंगे पिस्ता की पाउडर हल्का सा। और अब आप इसके ऊपर आपको जो चाहिए, इसे मैं थोड़ा हेल्दी वर्जन बना रही हूँ, इसीलिए मैं इस पर सनफ्लावर के सीड्स और अलसी के बीज जो फ्लैक्स सीड्स होते हैं मैंने वो डाले। आप चाहिए तो आप ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं और भी अगर आपको कोई और सीड्स डालने हैं आप वो डाल सकते हैं। देखिए ये तैयार हो गया है। अब हम इसे कढ़ाई में रख देते हैं। ये अच्छे से प्रीहीट हो चुकी है। इसको आप बहुत सावधानी से रखें और ढक दें। बहुत सावधानी से रखना है, कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है। इसे ढक के एक एक पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसे कुक होने के लिए रख देंगे। बीच बीच में चेक करते रहे। ये देखिए मेरे पंद्रह मिनट में बिस्किट्स हो चुके हैं। गैस की फ्लेम पे डिपेंड करता है कि कभी-कभी हमें दस से बारह मिनट भी बहुत हो जाते हैं। ऐसे हल्के से उठा के चेक कर लीजिए, मेरे बिस्किट्स तैयार हो चुके हैं। ये देखिए पीछे के साइड से भी देखिए कितना अच्छा कलर आया है। ये देखिए कितने अच्छे दिख रहे हैं। मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी खस्ता बने हैं ये बिस्किट। अब चाहे बड़े हो या बच्चे हो, आप बिस्किट्स के लिए उनको कभी मना नहीं कर पाएंगे। इतने स्वादिष्ट घर में बने हुए बिस्किट्स। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ऐसी नई रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। Thank you for watching.